शादी को अभी कुछ ही दिन हुए थे, लेकिन अचानक से आधी रात को पत्नी हैवान कातिल दरिंदी बन जाती है। वो एक कुदाल से अपने पति के ऊपर ताबड़तोड़ हमले कर कर उसका भेजा निकाल देती है, उसके शरीर के टुकड़े टुकड़े कर डालती है। लेकिन बड़ा सवाल, उस पति की गलती क्या थी, उसका कसूर क्या था जो उसको इतनी दर्दनाक और खौफनाक मौत दे डाली? यकीनन पूरा मामला सुनकर आपकी रूह कांप जाएगी, आप सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि ऐसा भी हो सकता है। तो चलते हैं और जानते हैं पूरा मामला। वीडियो को जरा सा भी स्किप ना करें। तो बात कर रहे हैं बिहार के सारण जिले के रामनगर के धवरी गांव की। वहां पर रहने वाला पप्पू यादव, जिसकी उम्र 22 साल थी, जो अपने माता पिता की इकलौती संतान था, इकलौता बेटा था। वहीं आज से दो साल पहले उसकी शादी पड़ोस के ही गांव की रहने वाली गायत्री देवी के साथ की जाती है। उसकी उम्र 24 साल थी। शादी बहुत ही धूमधाम से हुई थी, लेकिन शादी के कुछ ही महीनों बाद पति पत्नी के रिश्ते में खटास आ जाती है। दोनों के बीच विवाद और लड़ाई झगड़ा शुरू हो जाता है। यहाँ तक कि दोनों की बातचीत पूरे तरीके से बंद हो जाती है। और यही वजह थी कि रोज रोज की लड़ाइयों से तंग आकर पप्पू कोलकाता चला जाता है। वहां पर एक होटल में पार्टनरशिप पर काम कर रहा था और वो दो तीन महीने में वापस अपने घर आता था, लेकिन एक दो दिन जब वो रुकता था तो उस बीच भी दोनों में लड़ाई होती थी और पति पत्नी की बोलचाल पूरे तरीके से बंद थी। सब कुछ ऐसा ही चल रहा था। वहीं आज से एक महीने पहले पप्पू यादव अपने घर पर आता है, अपनी पत्नी से बातचीत करता है, लेकिन लड़ाई झगड़ा हो जाता है और वो अपनी पत्नी को वापस उसके मायके छोड़कर और वो कोलकाता चला जाता है। लेकिन थोड़े ही दिन बाद पत्नी वापस अपने ससुराल आ जाती है। अपने सास ससुर के साथ वो रह रही थी। वहीं फ्राइडे की सुबह साढ़े दस बजे पप्पू वापस अपने घर पर आता है। घर पर आने के बाद वो पत्नी से कतई बात नहीं करता, वो अपने माता पिता से मिलता है। दोपहर हो जाती है, शाम हो जाती है। शाम के टाइम पत्नी खाना लेकर आती है, पप्पू बैठकर खाना खा रहा था और दोनों के बीच लड़ाई शुरू हो जाती है। लड़ाई की वजह यह थी कि शादी को दो साल हो चुके थे, लेकिन अभी तक कोई भी बच्चा नहीं था। और, और इसी बात को लेकर पत्नी गायत्री देवी अपने पति से लड़ रही थी। पति खाना खा रहा था, लेकिन दोनों के बीच विवाद इतना बढ़ जाता है कि पप्पू अपनी पत्नी को बोलता है कि वो कल उसके मायके उसको छोड़ आएगा और डिवोर्स दे देगा। ये बात सुनकर गायत्री देवी आग बबूला हो जाती है। लड़ाई बढ़ने के बाद पप्पू ऊपर छत पर जाकर चारपाई पर सो जाता है, लेकिन गायत्री नीचे बैठी बैठी सोचती रहती है, प्लानिंग करती रहती है और रात के एक बजे आधी रात को वो एक कुदाल लेकर ऊपर छत पर पहुंचती है। पति सो रहा था चारपाई पर और वो कुदाल से पूरी ताकत से पप्पू के सीने पर हमला करती है और जैसे ही हमला होता है पप्पू की चीख इतनी तेज निकलती है कि फैमिली वालों की आंख खुल जाती है। लेकिन जब तक फैमिली वाले कुछ समझ पाते, गायत्री अपने पति के सर पर ताबड़तोड़ वार शुरू कर देती है कुदाल से और भेजा अलग साइड में पड़ा होता है और उसकी गर्दन पर, शरीर पर वो इतने वार करती है कि शरीर के टुकड़े टुकड़े हो जाते हैं। फैमिली वाले जब ऊपर आकर देखते हैं तो गायत्री के हाथ में कुदाल थी, वो खून से तरबतर पप्पू के ऊपर ताबड़तोड़ हमले कर रही थी। लेकिन फैमिली में से किसी की भी इतनी हिम्मत नहीं थी जो जाकर गायत्री को रोक सकता, क्योंकि सबको अपनी जान की फिक्र थी, अपनी जान की परवाह थी। गायत्री के दिमाग पर खून सवार था, उसकी आंखें लाल पड़ रही थी। फैमिली वाले चीख पुकार करते हैं, आस पड़ोस वाले आते हैं। गायत्री को बड़ी ही मुश्किल से और बहुत बहुत सावधानी के साथ काबू किया जाता है। उसके हाथ पैर बांध कर ज़मीन पर डाल देते हैं। वो सिर्फ एक ही चीज़ चीख रही थी कि हाँ, उसने अपने पति को मार दिया, उसने ही अपने पति को मारा है। पुलिस आती है, गायत्री को गिरफ्तार कर कर ले जाती है, उससे पूछताछ करती है तो वो अपना गुनाह कबूल कर लेती है। गायत्री को जेल भेज देते हैं। वहीं पप्पू के माता पिता का रोते रोते बुरा हाल है, उनको यकीन नहीं हो पा रहा है कि उनका बेटा जा चुका है, मर चुका है। अब आप ऐसी पत्नी पर क्या बोलना चाहेंगे कि उसने बिल्कुल सही किया या फिर उसको ऐसा नहीं करना चाहिए था? कमेंट बॉक्स में अपनी राय ज़रूर दीजिएगा। और अगर आप हमसे कोई सवाल करना चाहते हैं तो कमेंट बॉक्स में जाकर सवाल कर सकते हैं, हम उसका आंसर आपको ज़रूर देंगे। कोई भी सवाल आपके दिमाग में आए वो आप कर सकते हैं। मिलते हैं किसी और वीडियो में।